बॉलिवर्ट की सेलबर्टीज भी हिल चुकी है और टाइगर का इंतजार दुनिया कर रही है एक सच्चा देश भक्त की सरीके से देश दुरोई बन जाता है एक बहुत बड़ा मिशन दिया गया है टाइगर को और दुनिया इस बात का सवाल डून रही है के इतना बड़ा राक एजन दोखे बाज कैसे बन गया उसको ऐसा क्या करना पड़ा जिसकी वज़े से वो देश के नजरों में गिर चुका है ये स्टोरी बहुत बड़ी होने वाली है अनुषका शर्मा कहती है कि टाइगर मुवी का मैं भी बेस अबरी से वेट कर रहे हूँ मैचिस की वज़े से थोड़ा सा जिस्टिबंस तो है लेकिन सल्लू मिया ने जो किर्केट ग्राउंड के अदर बाते बोली है उसको देख रहे हो सुनने के बाद यही लग रहा है कि टाइगर मुवी इंडिया की नंबर वन मुवी बनने का पावर रखती है सल्मान भाई का स्टर्डम बहुत बड़ा है सल्लू मिया के चाने वाले भी बहुत ज़्यादा है तो कहीं ना कहीं इस बाई सल्मान घान अपने अब्तार में हा रहे है यानि के दवस्में शुझा कितनी बड़ी तबाही का मंदर होगा सर्मान खान जब जब एक साथ आए है तब तब सुनामी का मंदर देखने को मिला है और इस बार तो एक बहुत बड़ा अच्छन सीक्वंस आपको देखने को मिलेगा और इस बार यह भी बताया जा रहा है यह जो मिशन है जो टाइगर को दिया गया है वो भी खतरनाग मीशन मनिश शर्मा ने पूरी जी और जहान से इस मूवी को बनाया है तो इस बार कहीं न कहीं टाइगर बहुत बड़ा शिकार करेगा क्या लगता है आपको दीवाली पर कितना बड़ा बवाल मचाने टाइगर आ रहा है कमेंड बुक्स में लिखेगा और आप कितना वेट करेंगो टाइगर का कमेंड बुक्स में ये भी लिखेगा और क्या लगता है भाई साब कौन सा रेकॉर्ड तोड़ेगी पठान का या फिर जवान का ये भी आपको लाज़मी बनारा है और अनुश्का शर्मा की बातों से आप कितना सेमत हो कमेंड बुक्स में लाज़मी लिखेग और बता दो टाइगर मरा नहीं कब तक टाइगर जुका नहीं तब तक के लिए रन्यवाद